किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। गर्मियों में उड़द की खेती कैसे करें? किसान भाइयों, उड़द की खेती आमतौर पर बरसात के सीजन में की जाती है, लेकिन गर्मी के मौसम में भी आप मात्र 60 से पैंसठ दिन में उड़द की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। इस वीडियो में आपको गर्मियों में उड़द की खेती की बुवाई से कटाई तक की संपूर्ण A to Z जानकारी दी जाएगी। इस वीडियो के हमारे मुख्य बिंदु होंगे उड़द की बुवाई का सही समय व तरीका, उपयुक्त मिट्टी, खेत तैयारी, उन्नत किस्में, बीज उपचार, सिंचाई प्रबंधन, खाद उर्वरक, खरपतवार नियंत्रण, उड़द में लगने वाले रोग एवं उनका निवारण या रोकथाम। किसान भाइयों, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। अगर आप गर्मियों के मौसम में उड़द की खेती करना चाहते हैं, आप इस वीडियो को पूरा देखिए। यह वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन पूरी डिटेल के साथ आपको जानकारी मिलेगी। जो किसान चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास ही में घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए, जिससे हम जब भी नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, गर्मियों के मौसम में आप उड़द की खेती कर सकते हैं, जिससे मात्र 60 से पैंसठ दिन में आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अभी रबी के सीज़न में कई किसान भाइयों के ऊटी लहसुन के खेत खाली होने वाले हैं, वहीं कई क्षेत्रों में सरसों की कटाई शुरू हो चुकी है। खेत खाली होने के बाद तुरंत आप खेत की हकाई जुताई करने के बाद गर्मियों के मौसम में उड़द की खेती कर सकते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं कि उड़द की बुआई किस प्रकार से की जाती है और उड़द की खेती आप किस प्रकार से कर सकते हैं। पहला बिंदु आता है उपयुक्त मिट्टी। वैसे तो आमतौर पर सभी प्रकार की मिट्टी में आप उड़द की बुआई कर सकते हैं, लेकिन बलुई दोमट मिट्टी उड़द की खेती के लिए एक उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। उस हिसाब से आप मिट्टी का चयन कर सकते हैं। सबसे ज़रूरी बिंदु आता है बुआई का समय। अगर आप गर्मियों के मौसम में उड़द की बुआई कर रहे हैं तो उड़द की बुआई का सबसे उपयुक्त समय फरवरी एंड यानी कि फरवरी के अंतिम सप्ताह से मार्च के महीने तक आप उड़द की बुआई कंप्लीट कर लीजिए। न तो आपको ज़्यादा अगेती बुआई करना है और न ही ज़्यादा पचेती। अगर आप ज़्यादा पचेती बुआई करेंगे तो बरसात के मौसम में हमारा खेत समय से खाली नहीं हो पाएगा, जिससे बरसात के कारण हमारी फसल भी ख़राब हो सकती है। साथ ही खरीफ के मौसम में हम किसी फसल की बुआई करने में लेट हो सकते हैं। फरवरी एंड से आप मार्च महीने में उड़द की बुआई कंप्लीट कर लें। इसके बाद आता है अगला बिंदु खेत तैयारी।
किसान भाइयों, आपका खेत खाली होने के बाद दो से चार दिन आप खेत को खुला छोड़ दें। उसके बाद खेत की गहरी हकाई जुताई करें। रोटावेटर की सहायता से आप मिट्टी को बारीक या समतल या भुरभुरी बना सकते हैं। उसके बाद खेत तैयारी में आप गोबर का खाद, जो सड़ी खाद आती है, उसका प्रयोग ज़रूर करें, जिसमें कई प्रकार के जैविक प्रोडक्ट पाए जाते हैं। रासायनिक खादों की बात करें तो एक एकड़ में आपको दो कट्टे एसएसपी यानी कि सिंगल सुपर फास्फेट, उड़द एक दलहनी फसल है जिसमें सल्फर की बहुत ज़्यादा आवश्यकता भी होती है, तो आप दो कट्टे एसएसपी सिंगल सुपर फास्फेट ले लीजिए। इसी के साथ आप 20 किलोग्राम पोटास ले लीजिए और खेत में छिड़क कर आप उड़द की खेती कर सकते हैं। किसान भाइयों, बुआई में हम नाइट्रोजन नहीं दे रहे हैं, नाइट्रोजन की पूर्ति हम बाद में कर सकते हैं। इसके बाद अगला बिंदु आता है बुआई की विधि। उड़द की बुआई आप छिड़काव विधि से भी कर सकते हैं। बहुत से किसान भाई उड़द की सीड ड्रिल की सहायता से बुआई करते हैं। जब भी आप बुआई करें, लाइन से लाइन की दूरी 20 से 25 सेंटीमीटर के आसपास रखना होती है। वहीं पौधे से पौधे की दूरी आप 10 सेंटीमीटर के आसपास रख सकते हैं। जब भी आप बुआई करें, बीज की गहराई 4 से 5 सेंटीमीटर के आसपास होना चाहिए। प्रति एकड़ बीज दर की बात करें तो गर्मियों के मौसम में थोड़ा ज़्यादा बीज लगता है। एक एकड़ में आप 10 से 12 किलोग्राम बीज दर रखिए, क्योंकि गर्मियों में अंकुरण में थोड़ी समस्या आती है, तो आप बीज दर थोड़ी संतुलित रखिए। इसके बाद बीज उपचार। किसान भाइयों, उड़द एक दलहनी फसल है। अगर आप उड़द का बीज उपचार करते हैं तो इससे आपका उत्पादन ऑटोमेटिक ही ज़्यादा निकलता है। उड़द का बीज उपचार आप तीन चरणों में कर सकते हैं। पहला फफूंदनाशक फफूंदनाशक से, दूसरा कीटनाशक और तीसरा राइजोबियम कल्चर। किसान भाइयों, आपको अलग अलग चरणों में उड़द का बीज उपचार करना होता है। अगर आप किसी भी एक तरीके से बीज उपचार करते हैं तो भी आपको अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम फफूंदनाशक के रूप में, तो आप यूपीएल कंपनी की साप फंगीसाइड को ले सकते हैं। दो ग्राम प्रति किलो के हिसाब से आप बीजों पर स्प्रे कर बीज को उपचारित कर सकते हैं। वहीं कीटनाशक की बात करें तो कीटनाशक के रूप में आप इमिडाक्लोप्रिड सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू डब्ल्यू एस को सात ग्राम प्रति किलो के हिसाब से बीजों को उपचारित कर सकते हैं। वहीं राइजोबियम कल्चर की बात करें तो इफ्को के राइजोबियम कल्चर से पचास एम एल आप राइजोबियम कल्चर ले सकते हैं। उसी के साथ आप 50 ग्राम गुड़ गुड़ को आपको अच्छे से पानी में मिलाना है, उससे आप 10 किलोग्राम तक बीजों को उपचारित कर सकते हैं। अलग अलग चरणों में आप उड़द का बीज उपचार कर सकते हैं। बीज उपचार करने के बाद बीजों को आपको छांव में सुखा देना है। उन्नत किस्मों की बात करें तो किसान भाइयों, उड़द की अलग अलग क्षेत्रों में कई प्रकार की वेराइटियाँ उपलब्ध है। जो भी किस्में आपके क्षेत्र में प्रचलित है उन्हीं किस्मों का आप सबसे पहले चयन करें। कुछ उन्नत वेराइटियाँ हैं जिनको भी आप लगा सकते हैं, जैसे कि एल बी जी सात सौ बावन, Basant Bahar, P D U one, Indira Urad Pratham, Pratap Urad, Shekhar दो, पी यू इकतीस आदि। किसान भाइयों, ये उड़द की कुछ प्रमुख वेराइटियां हैं। आपके क्षेत्र में जो किस्में प्रचलित है उन्हीं का आप चयन करें। इसके बाद अगला बिंदु आता है सिंचाई प्रबंधन। किसान भाइयों, उड़द की खेती में सिंचाई काफ़ी कम करनी होती है, जैसा कि गर्मियों के मौसम में अत्यधिक गर्मी होती है, जिस कारण उड़द की फसल में चार से पाँच सिंचाई की आवश्यकता होती है। पहली सिंचाई आप बुआई के समय कर सकते हैं, उसके पंद्रह से बीस दिन के आसपास आप उसमें दूसरी सिंचाई कर सकते हैं। उसके बाद आप दस से पंद्रह दिन के अंतराल में उड़द की फसल में सिंचाई करते रहे। अगर आपके क्षेत्र में तापमान ज़्यादा है तो आप उड़द की फसल में जल्दी जल्दी सिंचाई भी कर सकते हैं। इसके बाद अगला बिंदु आता है खरपतवार नियंत्रण। किसान भाइयों, उड़द की फसल में खरपतवार भी उगाते हैं। खरपतवार नियंत्रण के लिए आप दो बार फसल की निराई गुड़ाई करें, जिससे खरपतवार को आप खुरपे की सहायता से भी नियंत्रित कर सकते हैं। वहीं रासायनिक तरीके से आप इमेजाथाई पर 10 प्रतिशत एस एल को 300 एम एल एक एकड़ में छिड़काव कर भी उड़द की खेती से खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं। लेकिन बेहतर रहेगा कि आप निराई गुड़ाई के सहारे उड़द के खेत से खरपतवार को नियंत्रित करें। गर्मियों के मौसम में आप कम क्षेत्र में अगर उड़द की बुवाई करते हैं तो आप आसानी से निराई गुड़ाई के सहारे खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं। खाद उर्वरकों की बात करें तो उड़द की फसल में ज़्यादा खाद उर्वरकों की आवश्यकता नहीं होती है। अगर बुवाई के समय आप संतुलित खाद उर्वरक दे देते हैं तो बाद में पौधे को ज़्यादा खादों की आवश्यकता नहीं होती है। बुवाई के समय हमारे खेत में नाइट्रोजन की कमी है, क्योंकि हमने नाइट्रोजन का प्रयोग नहीं किया था। तो पहले खाद के रूप में जब हमारी फसल 20 से 25 दिन के आसपास हो जाती है, इस समय हमें फसल की निराई गुड़ाई करना है। उसके बाद हम जब भी सिंचाई करें तो एक एकड़ में लगभग 30 से 35 किलोग्राम आपको यूरिया लेना है। इसी के साथ आपको आठ से दस, आठ से दस किलोग्राम सागरिका दानेदार को लेना है और अपनी उड़द की फसल में डाल देना है। उसके बाद आप सिंचाई कर सकते हैं। इसके अलावा उड़द में ज़्यादा खादों की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि मात्र साठ से पैंसठ दिन में हमारी जो उड़द है वो पककर तैयार हो जाती है। इसके बाद अगला और आखिरी बिंदु आता है कीट एवं उनकी रोकथाम। उड़द की फसल में कई प्रकार की बीमारियां भी लगती है, जैसे कि उड़द में पीला मोज़ेक वायरस, पत्तों पर फंगस लगना, पत्तों पर धब्बे होना, छोटी-छोटी इल्लियों का अटैक होना आदि प्रकार की बीमारियां उड़द की फसल में देखी जाती है। सबसे पहले बात करते हैं हम पीला मोज़ेक वायरस के बारे में। उड़द के पत्तों पर सफ़ेद मक्खी लग जाती है। सफ़ेद मक्खी लगातार पत्तों का रस चूसती रहती है, जिससे उड़द में पीला मोज़ेक वायरस फैलने लगता है। अगर आपके खेत में वायरस का अटैक हो जाता है तो आप तुरंत उन पौधों को उखाड़ कर बाहर फेंक सकते हैं।
और अगर यह बीमारी पूरे खेत में फैल जाती है तो आपको तुरंत रासायनिक दवाइयों का प्रयोग कर लेना चाहिए। सफ़ेद मक्खी लगातार रस चूसती रहती है। सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए आप एसिटामेप्रिड 20 प्रतिशत एस पी को 150 से 200 ग्राम प्रति एकड़ की दर से छिड़काव कर सकते हैं। इसके स्थान पर आप डाइफेंथीयूरोन 50 प्रतिशत डब्ल्यू पी को 200 से 250 ग्राम प्रति एकड़ की दर से छिड़काव भी कर सकते हैं। इसके अलावा उड़द की फसल में फंगस जनित रोग लगते हैं, जिससे पत्ते पर धब्बे बनना शुरू हो जाते हैं, शाखाएं काली पड़ना शुरू हो जाती है, उड़द की पत्तियां सड़ने लगती है। फंगस जनित रोगों की रोकथाम के लिए आप कार्बेंडाजिम प्लस मैंकोजेब के कॉम्बिनेशन के रूप में यूपीएल कंपनी की साफ फंगिसाइड का 300 ग्राम एक एकड़ में छिड़काव भी कर सकते हैं। उड़द की फसल में छोटी छोटी इल्लियाँ भी लग जाती हैं। कई प्रकार की इल्लियों का अटैक होता है, जिससे इल्लियाँ लगातार फलियों को नुकसान पहुंचाती है, पौधे के पत्तों को भी लगातार काटती रहती है। आपकी फसल में अगर इल्लियों का कम अटैक है या प्रारंभिक स्टेज है तो आप प्रोपेनोसाइपर का प्रयोग भी कर सकते हैं 250 एम एल एक एकड़ में, जो कि आपको प्रोफेक्स सुपर में मिल जाता है। इसके अलावा इमामेक्टिन बेंजोइट पाँच प्रतिशत एस जी का प्रयोग भी आप 80 से 100 ग्राम एक एकड़ में प्रयोग कर सकते हैं। अगर उड़द की फसल में ज़्यादा इल्लियों का अटैक हो जाता है तो आप कोराजन फेम या एम्प्लिको हैवी कीटनाशकों का प्रयोग भी कर सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, अगर आप इन हेवी दवाइयों का प्रयोग करते हैं तो आपका खर्चा काफ़ी ज़्यादा आता है, तो आप पहले सस्ती और हल्के टेक्निकल रहित दवाइयों का प्रयोग करें। तो इस प्रकार से आप उड़द की खेती कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको उड़द की बुवाई से कटाई तक की संपूर्ण जानकारी दी जाएगी, दी गई है। किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, कौन सा खाद डालना चाहिए, कौन सी बीमारियां लगती है और किस प्रकार से आप उड़द की खेती कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।